नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Perfection IAS में। हिस्ट्री सीरीज को हम लोग बारी बारी से कंप्लीट कर रहे हैं। इस सीरीज को आप लोग कंटिन्यू रूप से फॉलो करें। आने वाले जितने भी एग्जाम हैं उन सारे एग्जामों में आपको इस सीरीज से लाभ अवश्य मिलेगी, क्योंकि इसमें वैसे प्रश्नों को ही शामिल किया जा रहा है जो एग्जाम के दृष्टिकोण से मोस्ट रिलेवेंट है। आज का पहला प्रश्न है, साइमन कमीशन की सिफारिशों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला कथन है, इसने प्रांतों में द्वैध शासन को जिम्मेदार सरकार के साथ बदलने की सिफारिश की। संयोग बस देखा जाए तो पहला ही स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है, अर्थात उत्तर यहाँ पे ये हो जाएगा। साइमन कमीशन जो कि 1927 में भारत आया हुआ था और पूरे उस समय भारत की स्थितियों का इसने रिव्यू किया, दौरा किया, साइमन गो बैक के नारे भी लगे, लेकिन फाइनली इस कमेटी ने मई 1930 में अपनी रिपोर्ट सौंपी। और जब अपनी इसने रिपोर्ट सौंपी तो बहुत सारी जो भी यहाँ पे रिकमेंडेशन कर सकते हैं, अनुशंसाएं यहाँ पे इस कमेटी के द्वारा दी गई। जैसे कि नंबर वन यहाँ पे इसमें बात किया गया कि प्रांतों में द्वैध शासन को जितना जल्द होके सब समाप्त किया जाना चाहिए और मंत्रियों को कानून और व्यवस्था विभाग सहित सभी विभागों में प्रांतीय विधायिकाओं के लिए यहाँ पे जिम्मेदार बनाया चाहिए। यहाँ पे अकाउंटेबिलिटी की यहाँ पे बात की गई थी। दूसरा था यहाँ पे कि गवर्नरों को प्रांत की सुरक्षा और शांति के लिए खासकर अल्पसंख्यकों की सुरक्षा के साथ विशेष शक्तियाँ यहाँ पे बरकरार रहना चाहिए। गवर्नर को मैक्सिमम यहाँ पे पावर दिया गया था हर एक एरिया में, अल्पसंख्यक हो गया, प्रांतों की सुरक्षा हो गया, सबके लिए। इसके अलावा जब भी यहाँ पे संविधान भंग होगा, संविधान की भंग होने की स्थिति में हस्तक्षेप करने की पूर्ण शक्तियाँ भी गवर्नर के ही पास होगी। अर्थात देख पा रहे हैं यहाँ पे गवर्नर को हर हाल में यहाँ पे सुप्रीमेसी के रूप में ही यहाँ पे कंसीडर किया जा रहा है। इसमें एक और रिकमेंडेशन था कि मताधिकार का विस्तार किया जाना चाहिए, मताधिकार का विस्तार किया जाना चाहिए और इसके साथ साथ जो भी यहाँ पे विधायिका है, विधायिका का भी विस्तार किया जाना चाहिए। केंद्र में एक संघीय सभा का गठन किया जाना चाहिए। जनसंख्या के अनुसार प्रांतों और अन्य क्षेत्रों के प्रतिनिधित्व के आधार पर यहाँ पे किया जाना चाहिए। जो भी यहाँ पे विधायिका का विस्तार होगा, स्वाभाविक सी बात है जैसे आज होता है, जनसंख्या के प्रतिनिधित्व के आधार पे, पॉपुलेशन के प्रतिनिधित्व के आधार पे। इसके अलावा इसमें मोस्ट इम्पोर्टेंट रिकमेंडेशन था कि बर्मा को ब्रिटिश भारत से अलग किया जाना चाहिए, बर्मा को ब्रिटिश भारत से अलग किया जाना चाहिए और उसे अपना एक संविधान प्रदान यहाँ पे किया जाना चाहिए। तो कुछ इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशन है, इसे ध्यान रखेंगे। कोई ज़रूरी नहीं है कि हमेशा पहला ही स्टेटमेंट करेक्ट हो, और भी स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट हो सकता है।
1906 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रसिद्ध कलकत्ता अधिवेशन में चार प्रस्ताव पारित किए गए। 1907 में सूरत में आयोजित अगले कांग्रेस अधिवेशन में इन चार प्रस्तावों को बनाए रखने या अस्वीकार करने का प्रश्न कांग्रेस में विभाजन का कारण बना। निम्नलिखित में से उन प्रस्तावों में से एक नहीं था। कौन सा करेक्ट उत्तर होगा? बंगाल विभाजन को रद्द करना। बिल्कुल ही यहाँ पे करेक्ट स्टेटमेंट है, बंगाल विभाजन को रद्द करना। बाकी सारी चीज़ों को अपनाया गया था, जैसे कि बहिष्कार, राष्ट्रीय शिक्षा, स्वदेशी। इसे एक बार आपको मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। 1906 में कांग्रेस का कलकत्ता अधिवेशन यहाँ पे किया गया था, जिसकी अध्यक्षता यहाँ पे दादा भाई नौरोजी के द्वारा यहाँ पे की गई थी, जिसमें स्वदेशी, बहिष्कार, राष्ट्रीय शिक्षा के कार्यक्रम का समर्थन करने का एक प्रस्ताव पारित किया गया था। इस अधिवेशन में कांग्रेस को गरमपंथियों ने निम्नलिखित प्रस्तावों को यहाँ पे अपनाने के लिए मजबूर भी किया हुआ था, जैसे कि बंगाल विभाजन पर संकल्प, स्वशासन का संकल्प, स्वदेशी पर संकल्प, बहिष्कार का संकल्प। तो यहाँ पे देखेंगे ना कि बहिष्कार, राष्ट्रीय शिक्षा, स्वदेशी, इसके अलावा जो भी यहाँ पे गरमपंथी नेता थे, गरमपंथी यहाँ पे नेता थे, उन लोगों ने और भी चीज़ों को यहाँ पे जोड़ दिया था 1906 में, जैसे कि बंगाल विभाजन पर संकल्प, जैसे कि गरमपंथियों का मानना था कि इस विभाजन को सिर्फ बंगाल तक सीमित नहीं रखा जाए, पूरे भारत में फैलाया जाए। स्वशासन का संकल्प, नरमपंथियों को लगता था कि इतनी जल्दी तो ये चीज़ें लागू होने वाली नहीं है। इसी तरीके से यहाँ पे स्वदेशी पर संकल्प, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे नरमपंथियों को डर था कि स्वदेशी को लेके यहाँ पे अंग्रेज और अधिक हो सकता है कि भड़क जाए और अधिक स्ट्रिक्टनेस के साथ भारत में शासन प्रशासन को लागू करना शुरू कर दे। बहिष्कार हो गया, बहिष्कार हो गया। तो यहाँ पे गरमपंथियों ने प्रस्ताव रखा हुआ था 1906 में, और फाइनली यहाँ पे हुआ क्या था, तो इसको नरमपंथियों के द्वारा आधे मन से यहाँ पे स्वीकार किया गया था, या फिर यूँ कह ले कि इन सारे चीज़ों पे सहमति नहीं बन पाई थी। और यही कारण है कि 1907 में सूरत अधिवेशन में देखेंगे यहाँ पे खासकर अध्यक्ष के चुनाव को लेके हो गया, जैसे कि इसमें नरमपंथी जो नेता थे रास बिहारी घोष ने 1907 का सूरत अधिवेशन की अध्यक्षता किया था। तो इन सारे मांगों पे बहुत अधिक बल नहीं दिया गया था, जिसकी वजह से नरमपंथी और गरमपंथी दोनों ही कह सकते हैं कि आ, लोगों में विभाजन हो गया, दोनों विचारधाराओं में भी विभाजन हो गया, अर्थात एक तरीके से कह सकते हैं कि कांग्रेस का यहाँ पे विभाजन हो गया था। तो अब शुरू हो गया था यहाँ पे गरमपंथी जो भी लोग थे, जो भी बहिष्कार, राष्ट्रीय शिक्षा नीति, स्वदेशी के साथ साथ यहाँ पे विभाजन, स्वशासन, इन सारे चीज़ों को बहुत जोर शोर से उसको उठाया हुआ था। और कारण यही था कि 1911 में जब किंग जॉर्ज पंचम की दिल्ली दरबार लगने वाली थी, तो गवर्नर जनरल इन काउंसिल के सुझाव के अनुसार जो भी यहाँ पे शासक को यहाँ पे यहाँ पे जो भी इंफॉर्मेशन यहाँ पे दिया गया था, उसके आधार पे किंग जॉर्ज पंचम के द्वारा बंगाल विभाजन को 1911 में दिल्ली दरबार जब लगाया तो उसी समय उसने घोषणा कर दी कि जो भी बंगाल जो विभाजन हुआ है कर्जन के द्वारा जो किया गया था उसको हम रद्द कर दे रहे हैं, और बंगाल के फिर से दो हिस्सों को यहाँ पे मिला दिया गया था। भारत छोड़ो आंदोलन के बाद सी राजागोपालाचारी ने द वे आउट शीर्षक से एक पुस्तिका जारी की। इस पुस्तिका में निम्नलिखित में से कौन सा प्रस्ताव था? कौन सा प्रस्ताव इसमें शामिल किया गया था? ब्रिटिश भारत और भारतीय राज्यों के प्रतिनिधि सॉरी प्रतिनिधियों से बनी युद्ध सलाहकार परिषद की स्थापना गलत हो जाएगा। राजगोपाली सॉरी राजगोपालाचारी फार्मूला, सी आर फार्मूला का नाम आप लोगों ने जरूर सुना ही सुना होगा। सी आर फार्मूला में देखिए बेसिकली यहाँ पे क्या किया गया था, तो संवैधानिक गतिरोध का समाधान यहाँ पे करने का प्रयास किया गया था। एक एक का स्टेटमेंट पढ़ने से अच्छा है कि मैं आपको करेक्ट उत्तर बता दूँ। तो करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे डी, संवैधानिक गतिरोध का समाधान। अब यहाँ पे देखेंगे तो जैसे कि द्वितीय वित्त के अंतिम वर्षों में देखेंगे तो राज गोपालाचारी ने गांधी और जिन्ना के बीच, गांधी और जिन्ना के बीच बातचीत में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। चूँकि 1944 में ही यहाँ पे भारतीय संवैधानिक गतिरोध का समाधान प्रस्तावित यहाँ पे किया गया था राज गोपालाचारी फार्मूले के माध्यम से। उन्होंने कांग्रेस लीग सहयोग के लिए एक फार्मूला तैयार किया हुआ था, जिसका उद्देश्य था कि अखिल भारतीय मुस्लिम लीग और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बीच जो भी राजनीतिक गतिरोध था उसको यहाँ पे रिजॉल्व आउट कर लिया जाए। चूँकि जिन्ना और मुसलमान ये सब दो राष्ट्र के सिद्धांत के पक्ष में थे और कांग्रेस भारत के विभाजन के विचार का पूरी तरीके से उसी समय से विरोध करते हुए नजर आ रही थी। इसमें राजगोपालाचारी फार्मूला में अगर मैं शॉर्टकट में बताऊं तो इनमें इन्होंने यही कहा था कि मुस्लिम लीग कांग्रेस के स्वतंत्रता की मांग का समर्थन करे।
भारत जितना जल्दी हो सके आज़ाद हो जाए ज़्यादा बेटर रहेगा। और स्वतंत्रता के पश्चात जो भी यहाँ पे जिन्ना की मांग है यहाँ पे देखा जाएगा उस समय कि जनमत संग्रह यहाँ पे किया जाएगा, जनमत संग्रह किया जाएगा और जो भी विभाजन की रूपरेखा उसके अनुसार यहाँ पे तय की जाएगी। तो यही था, देखा जाए और भी लंबा चौड़ा है, ठीक है, लेकिन मेन जो आइडिया था राजगोपालाचारी के द्वारा यही था। राजगोपालाचारी काफ़ी इम्पोर्टेंट पर्सनालिटी है, खासकर देखा जाए भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के। और यही कारण है कि भारत जब आज़ाद हुआ तो उन्नीस सौ सैंतालीस से 48 के बीच ये वेस्ट बंगाल के ये गवर्नर भी रह चुके थे। कई सारे इन्होंने अपना कर्तव्य निर्वहन किया। 1948 से 1950 के बीच ये भारत के गवर्नर जनरल रहे, भारत के गवर्नर जनरल रहे। उन्नीस सौ इक्यावन से बावन तक, इक्यावन से बावन तक ये यहाँ पे गृह मंत्री के रूप में कार्य करते रहे। पटेल की मृत्यु के बाद इनको आमंत्रित किया गया था। और उन्नीस सौ बावन से लेके उन्नीस सौ चौवन तक मद्रास के मुख्यमंत्री के रूप में भी कार्य किया। हालांकि आगे चल के कांग्रेस के साथ इनके यहाँ पे कुछ समस्या यहाँ पे होना शुरू हो जाएगी और उन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया। और एन जी रंगा के साथ, ये काफ़ी फेमस नाम है दक्षिण भारत के, एन जी रंगा, एन जी रंगा के साथ उनके द्वारा स्वतंत्र पार्टी की यहाँ पे स्थापना की गई, जिसने 1960 और 70 के दशक की शुरुआत में कांग्रेस के खिलाफ लड़ाई भी लड़ी थी। मोस्ट इम्पोर्टेंट यहाँ पे राजा सॉरी राजगोपालाचारी के द्वारा कुरान में ओन्नम इल्लई गीत लिखा था। ओन्नम इल्लई गीत, जिसे कर्नाटक संगीत में गाया जाता है, कर्नाटक संगीत में गाया जाता है। तो जितने भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है सब मैं बुलेट पॉइंट ही शामिल करने का प्रयास कर रहा हूँ कॉन्सेप्ट के साथ, आप लोग ध्यान जरूर रखेंगे। प्राचीन भारत में गुप्त काल के चित्रों के केवल दो ज्ञात उदाहरण है। इन्हीं इन्हीं में से एक है अजंता की गुफाओं की चित्रकारी। गुप्त चित्रों का अन्य जीवंत उदाहरण कहाँ है? तो एक तो यहाँ पे ऑलरेडी मेंशन किया गया है अजंता की गुफाओं की चित्रकारी। इसके अलावा यहाँ पे दूसरा प्रश्न पूछ दिया जा रहा है, ठीक है, कि गुप्त चित्रों का अन्य जीवंत उदाहरण कहाँ है अजंता के अलावा। तो देखिए अजंता के अलावा गुप्त चित्रों का जो व्यापक एविडेंस मिलता है ये मिलता है बाघ की गुफाओं में। बाघ नहीं है, ये हो जाएगा बाघ की गुफाएं में, जो कि ग्वालियर के पास स्थित है। और बाघ की गुफाएं देखा जाए तो माना जाता है कि इसको नौ चट्टानों को काट के नौ चट्टानों को काट कर यहाँ पे बनाया गया पूरा पूरा स्मारकों का एकदम समूह है। और इसमें बनाने का जो श्रेय जो दिया जाता है, इसकी स्थापना को जो श्रेय दिया जाता है बौद्ध भिक्षु, जिसका नाम है दताका। दताका के द्वारा ये सब करवाया गया था। बाघ गुफाएं के चित्र अजंता गुफों की या फिर अजंता गुफा में जो भी चित्र पाए गए उसके तुलना में देखा जाए तो यहाँ पे सरल देखने के लिए मिलेगा, सरल सादा भी देखने के लिए मिलेगा। और वहीं अजंता की गुफाओं में देखेंगे तो जीवंत कह सकते हैं, या फिर उसमें लाइट लाइट नहीं मतलब एक कॉन्ट्रास्ट होता है ना, यहाँ पे अधिक कलरफुल रंगों का प्रयोग किया गया है। एलोरा की बात करें हम लोग और भी है देख पा रहे हैं, ठीक है। तो एलोरा भारत के महाराष्ट्र के औरंगाबाद ज़िले में स्थित एक पुरातात्विक स्थल है और ये भी एक यूनेस्को विश्व विरासत स्थल है। इसमें देखेंगे तो हिंदू, बौद्ध, जैन सारे ही सारे स्मारक कलाकृतियाँ सब शामिल है। ठीक वैसे ही यहाँ पे लोमस ऋषि का गुफा बिहार में जहानाबाद ज़िले के बराबर और नागार्जुन पहाड़ियों में मानव निर्मित गुफाओं में से एक है। और इसका जो निर्माण है माना जाता है कि अशोक के काल में कराया गया था आजीविकों के लिए, आजीवक संप्रदाय जो कि जिसकी स्थापना मखली गोसाल के द्वारा की गई थी। ठीक वैसे ही है यहाँ पे नासिक की गुफाएं। नासिक की गुफाएं पहली शताब्दी ईसा पूर्व और तीसरी शताब्दी ईस्वी के बीच लगभग किया गया था। तेईस गुफाओं का पूरा पूरा ये समूह आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और एक और चित्र, एक और चर्चा है अजंता की गुफा, इसका भी जियोग्राफिकल लोकेशन देख लीजिए। महाराष्ट्र में औरंगाबाद के पास एक नदी है वाघोरा नदी। वाघोरा नदी के आसपास चट्टानों को काट कर बनाया गया है जिसका नाम है अजंता की गुफा। निम्नलिखित गवर्नर जनरलों में से किसने कन्वेंटेड भारतीय नागरिक सेवा का गठन किया जिसे बाद में भारतीय सिविल सेवा के रूप में जाना जाने लगा? तो कन्वेंटेड भारतीय नागरिक सेवा, ठीक है, अब सेवा यहाँ पे आ गया है कन्वेंटेड, ठीक है, तो आप लोग आपको ध्यान ही होगा कॉर्नवालिस कोड, कॉर्नवालिस कोड की यहाँ पे जिक्र की जा रही है। तो करेक्ट उत्तर यहाँ पे सी हो जाएगा, कॉर्नवालिस। कॉर्नवालिस ने ही भारत की कन्वेंटेड भारतीय नागरिक सेवा का निर्माण किया था जिसे बाद में भारतीय सिविल सेवा के रूप में भी यहाँ पे जाना जाने लगा। कॉर्नवालिस के बारे में हम लोग सेपरेट देखने का प्रयास करते हैं, थोड़ा इसके बारे में देख लीजिए, प्रश्न पूछे जाते हैं बार बार। कॉर्नवालिस कौन था? देखिए, एक ब्रिटिश सेना अधिकारी, प्रशासक, राजनीतिज्ञ के रूप में बात था, जिसने पहले अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम के दौरान अपने देश की सेवा की हुई थी। और माना जाता है कि अमेरिका में जब उस समय जब युद्ध चल रहा था अमेरिकी क्रांति के दौरान, तो यॉर्क टाउन में।
यॉर्क टाउन में अमेरिकियों के समक्ष, अमेरिकियों के समक्ष आत्मसमर्पण भी किया हुआ था। और आगे चल के देखेंगे सत्रह सौ छियासी में माना जाता है कि बंगाल का गवर्नर जनरल पद संभालने की पेशकश यहाँ पे इसको की गई थी। और इसमें कंडीशन यही था कि सर्वोच्च कमान यहाँ पे दिया जाए, चूँकि काफ़ी एक्सपीरियंस पर्सन था, ऑलरेडी अमेरिकी क्रांति में आप लोग देख रहे हैं पार्टिसिपेट किया हुआ था, तो इसीलिए सत्रह सौ छियासी में यह भारत आया, इसको यहाँ पे गवर्नर जनरल का पद दिया गया। माना जाता है कि 12 सितंबर के आसपास वह कलकत्ता पहुँचा और कार्यभार संभाला और इसी के मार्गदर्शन में बहुत सारे रिफॉर्म होना शुरू हो गया, जैसे कि कॉर्नवालिस कोड, कॉर्नवालिस कोड जिसमें ब्रिटिश भारत में नागरिक पुलिस, न्यायपालिका प्रशासन के संचालन के सारे के सारे प्रावधान थे। तो ये सारा चीज़ यहाँ पे क्यों कर रहा है? क्योंकि इसको एक्सपीरियंस था अमेरिकी क्रांति से कि अमेरिकी क्रांति में लॉ एंड ऑर्डर किस तरीके से चरमरा गया, जुडिशरी सिस्टम किस तरीके से चरमरा गया वहाँ पे। तो जो भी वहाँ पे कमियों को देखा उसने अमेरिकी क्रांति के माध्यम से देखा जाए तो उन सारी कमियों को भारत में उसको मौका मिला, अवसर मिला और उसने उन उन कमियों पे काम करना शुरू किया। ठीक वैसे ही नाम है यहाँ पे वारेन हेस्टिंग्स भी है। वारेन हेस्टिंग्स देखा जाए तो 1732 से लेके 1818 इसका टाइम पीरियड है और 1785 में इस्तीफा इसने यहाँ पे दिया हुआ था, लेकिन इस्तीफा देने से पहले 1772 में फोर्ट विलियम अर्थात कह सकते हैं बंगाल प्रेसिडेंसी के पहला गवर्नर था। 1774 में बंगाल के पहला गवर्नर जनरल भी बना। तो काफ़ी इम्पोर्टेंट है और वारेन हेस्टिंग्स को माना जाता है कि यह एक लिपि के रूप में एक होता है ना, यहाँ पे क्लर्क के रूप में भर्ती हुआ था, लेकिन प्लासी के लड़ाई में इसने काफ़ी अच्छा रोल प्ले किया और उसके बाद से वह बंगाल का एक तरीके से खासकर राजधानी मुर्शिदाबाद में ब्रिटिश निवासी बन गया। और इसके कार्यकाल के दौरान देखेंगे तो पहला एंग्लो मराठा युद्ध, दूसरा एंग्लो मैसूर युद्ध हो गया। इसके अलावा 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट, 1785 में जब विलियम्स जोन्स के द्वारा एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की जा रही थी तब उसका सपोर्ट इसने किया हुआ था। वैसे ही यहाँ पे विलेजली में, विलेजली नहीं है यहाँ पे, ठीक है, मैंने इंग्लिश प्रोनाउंसिएशन विलेजली ही होता है, विलेजली जिसको बोला जाता है। सत्रह सौ अंठानवे से 1805 तक यह गवर्नर जनरल रहा था। इसके कार्यकाल के दौरान चौथा और अंतिम एंग्लो मैसूर युद्ध लड़ा गया था और जिस युद्ध में यहाँ पे टीपू सुल्तान मारा गया था। और भी नाम है विलियम बेंटिक को भी आप लोग देख लीजिए। बेंटिक को माना जाता है कि 16 साल की उम्र में ही यह ब्रिटिश सेना में शामिल हो गया था। 1803 के आसपास इसको मद्रास का गवर्नर नियुक्त किया गया था और बाद में देखेंगे तो अठारह सौ बयासी से 1835 के बीच काफ़ी लंबा टाइम पीरियड है, यह भारत का गवर्नर जनरल बनेगा। और उसे ब्रिटिश भारत के गवर्नर जनरल के रूप में अपने कार्यकाल के दौरान बहुत सारा काम किया, जैसे कि शैक्षणिक हो गया, सामाजिक, न्यायिक, सती प्रथा देखा जाए तो अठारह सौ उनतीस में जो पारित किया गया था, विलियम बेंटिक के समय ही पारित किया गया था। राजा राम मोहन राय के साथ साथ बेंटिक का भी अच्छा खासा रोल था। स्वदेशी आंदोलन के शुरू होने का तत्कालिक कारण क्या था? लॉर्ड कर्जन द्वारा किया गया बंगाल विभाजन। अब इससे ठोस कारण और क्या हो सकता है, क्योंकि कर्जन के द्वारा 1905 में बंगाल विभाजन किया गया था और यही तो था स्वदेशी आंदोलन होने का कारण। यह एक व्यापक आंदोलन था जो देखा जाए तो जब तक दोनों फिर से एक नहीं हो गया तब तक लगभग छः सात सालों तक यह आंदोलन चलता रहा। गर्मपंथियों के द्वारा जोर शोर से इस मुद्दे को उठाया गया था और इसीलिए माना जाता है ना, देखिए हर एक सिक्के का दो पहलू होता है। जैसे अगर बंगाल विभाजन अगर नहीं हुआ होता तो शायद लोगों में एक राष्ट्रवाद की भावना या फिर कह सकते हैं कि हिंदू मुस्लिम एकता की भावना पनपती तो ज़रूर, लेकिन समय लगता। लेकिन बंगाल विभाजन ने उसमें बड़ी तेज़ी ला दी। इसीलिए माना जाता है कि इतिहास की समृद्ध कह सकते हैं कि आ, एक ऐसा जो इवेंट था जिसका जश्न मनाया भी गया एक तरीके से बंगाल विभाजन के दौरान, एक सांस्कृतिक आंदोलन के रूप में मनाया गया जिसमें बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे होती गई। आप लोग लग रहा होगा मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं बिल्कुल सही बोल रहा हूँ। देखिए बंगाल विभाजन नहीं होता तो इतना सारा लोक संगीत शायद नहीं बन पाता। बड़े मात्रा में पेंटिंग बनाया गया, बंगाल की संस्कृति जैसे समृद्ध परंपराओं पर भी प्रकाश डाला गया। तो ये सारा चीज़ यहाँ पे क्यों किया गया था? यूनाइट करने के लिए, लोगों को यहाँ पे एकजुट करने के लिए यहाँ पे किया जा रहा था। तो इससे कहीं ना कहीं देखेंगे तो उनके अंदर देश भक्ति की भावना, राष्ट्रवाद की भावना तो यहाँ पे जगेगी ही जगेगी। और जगह भी बहुत जल्द देखा जाए तो बंगाल विभाजन के बाद राजनीतिक उथल पुथल पूरी तरीके से शुरू हो गई। कृष्ण कुमार मित्र ने अपने समाचार पत्र संजीवनी में राष्ट्रीय शिक्षा और आर्थिक स्वदेशी की संभावनाओं पर प्रकाश डाला। जल्द ही देखा जाए तो पूरे बंगाल में मध्यवर्गीय बुद्धिजीवियों की मदद से इस आंदोलन ने गति पकड़नी शुरू कर दी और फिर से स्वदेशी हो गया, बहिष्कार हो गया। इसके अलावा बहिष्कार के साथ साथ यहाँ पे देखा जाए तो।
शिक्षा पे बल देने का कार्य भी यहाँ पे शुरू किया गया। तिलक ने तो यहाँ तक कह दिया, बाल गंगाधर तिलक ने इस आंदोलन को बहिष्कार के युग में ही यहाँ पे बताया कि बहिष्कार का युग है और अधिकांश बंगाली बुद्धिजीवी वर्ग जो शुरू में बहिष्कार आंदोलन के पक्ष में नहीं थे, स्वदेशी आंदोलन के साथ वे भी एकीकृत हो गए। बाल गंगाधर तिलक और ला, लाला लाजपत राय के अनुसार यह आत्मनिर्णय, स्वयं सहायता और आत्मनिर्भरता का भी पूरी तरीके से क्या था, प्रतीक था। क्योंकि जब विदेशी वस्तुओं की होली जलाई जा रही थी, बहिष्कार किया जा रहा था, तो उसकी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए उसकी जगह चाहिए ना यहाँ पे। जब विदेशी वस्तुओं को हम मार्केट से बाहर कर रहे हैं, उन्हें जला रहे हैं, तो फिर लोगों की जो नीड है उसको आप रोक नहीं सकते हैं। तो स्वदेशीकरण को क्या मिला यहाँ पे, बढ़ावा मिला। तो एक आत्मनिर्भरता का जो प्रतीक है, जो वर्तमान में देखा जाए तो काफ़ी एक सिंबलाइज रूप भी बन गया है कि आत्मनिर्भर भारत को बनाना है, ये उसी समय से यहाँ पे चलता आ रहा है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने महात्मा गांधी को किसानों की समस्या की जांच के लिए चंपारण आने के लिए राजी किया। देखिए कितना और उत्तर दिया हुआ है। चंपारण सत्याग्रह देखा जाए तो भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में काफ़ी एक इम्पोर्टेंट स्थान रखता है। कारण क्या था यहाँ पे, तो जो भी यहाँ पे किसान थे, किसानों से खाद्य फसलों के बजाय नील की फसल उगाने के लिए यहाँ पे मजबूर किया जाता था और नील और नकदी फसलें अंग्रेज द्वारा बहुत कम कीमत पर यहाँ पे खरीदी जाती थी, जिसके परिणाम स्वरूप अत्यधिक गरीबी हुई। साथ ही ब्रिटिश अधिकारी गरीब किसानों के लिए बिल्कुल ही प्रतिकूल नीतियाँ भी अपनाते थे, उन पर भारी कर लगाते थे। अब जो भी एक काश्तकार थे, इन काश्तकारों में रोष पैदा हो गया और कई सारे पत्रकार भी पहुँच गए, जैसे कि यहाँ पे बहुत फेमस नाम है गणेश शंकर विद्यार्थी, पीर मुनीस पीर मुनीस जैसे भारतीय पत्रकारों ने अपने प्रकाशन में चंपारण के लोगों के पीड़ा को दिखाया, प्रकाशित किया। और जब स्थिति असहनीय हो गई तो गांधी के जाने से पहले भी देखेंगे तो 1914 में एक स्थान है चंपारण का पीपरा यहाँ पे, और 1916 में तुरकौलिया, सब ये मोतिहारी के आसपास का क्षेत्र है तुरकौलिया और पिपरा में नील की खेती में सरकार के खिलाफ यहाँ पे विद्रोह भी किया गया। लेकिन वही था कि कोई बड़ा यहाँ पे चेहरा मौजूद नहीं था, जिसके वजह से कोई खासा फर्क नहीं पड़ा। और फाइनली यहाँ पे देखेंगे तो एक व्यक्ति का नाम आता है, जैसे कि ब्रजकिशोर ब्रजकिशोर प्रसाद का यहाँ पे नाम आता है। उनके प्रयासों के फलस्वरूप ये भी ये वकील थे जिन्होंने रिकमेंडेशन किया राजकुमार शुक्ल से, इसके अलावा संत राउत जैसे लोगों से कि वे जाएं और जो 1916 का जो लखनऊ अधिवेशन है वहाँ पे जाएं। किसानों को भी बुलाया गया है भीड़ इकट्ठा करने के लिए, वहीं पे गए और वे लोग गांधी से मिलने में सफल हुए। बार बार राजकुमार शुक्ल रिक्वेस्ट करते रहे और फिर राजकुमार शुक्ल के अनुरोध पर गांधी ने एक नियत तिथि दे दिया कि हम आएंगे, और वो टाइम पीरियड था यहाँ पे 1917 का। ध्यान रखिएगा 1917 का। अब 1917 में जब गांधी पहुँचे तो गांधी खुद एक वकील थे और उनके साथ पूरी पूरी वकीलों की टोली थी। राजेंद्र प्रसाद, ब्रजकिशोर प्रसाद, मौलाना मजहरुल हक, गया प्रसाद, रामनवमी प्रसाद, जे बी कृपलानी, ऐसे बहुत सारे यहाँ पे लोग थे। और ये जब पहुँचे, ये ध्यान रखिएगा, पटना पहुँचे, पटना से मुजफ्फरपुर पहुँचे, हर जगह उनको रोकने का प्रयास किया गया। और फाइनली ये देखेंगे तो अमोलवा गांव में रुके संत राउत के घर, संत राउत के घर। अब यही आपको ध्यान रखना है कि पूरा पूरा इन्होंने सर्वेक्षण किया, किसानों की समस्याओं को सुना और फाइनली अंग्रेज़ों को इन्होंने समझाने का प्रयास किया। मामला कोर्ट में भी गया, इतनी अधिक वहाँ पे भीड़ हो गई यहाँ पे कोर्ट से लेके, कोर्ट में गांधी से जो जो सवाल पूछा गया, जो जो आरोप लगाया गया, सब इन्होंने स्वीकार भी कर लिया। अर्थात सविनय अवज्ञा आंदोलन का भी यहाँ पे इस्तेमाल किया गया। तो इन सारी गतिविधियों को देखते हुए यहाँ पे देखेंगे तो पूरा पूरा नील कमेटी बना दिया गया और नील कमेटी में गांधी को भी यहाँ पे शामिल किया गया। और फाइनली गांधी जो नील कमेटी बनाई गई थी, इसमें जो भी ब्रिटिश मेंबर थे, गांधी उनको समझाने में सफल रहे। तो काफ़ी एक सफल आंदोलन के रूप में यहाँ पे देखा जाता है। और किसानों को यहाँ पे रियायत मिली, जो ज़बरदस्ती यहाँ पे कर वसूला गया था उसको वापस कराया गया। तो बड़े रूप में देखा जाए, ठीक है, तो गांधी की पहली जीत थी भारत में और यही से उनको बापू, महात्मा जैसी उपाधि मिलनी यहाँ पे शुरू हो गई थी। तो करेक्ट उत्तर हो जाएगा, ठीक है, ये, ये तो नहीं होगा। आचार्य जे बी कृपलानी अपनी चंपारण जांच में महात्मा गांधी सहयोगियों में से क्या थे, एक थे, ये बिल्कुल करेक्ट है, जे बी कृपलानी है यहाँ पे, ठीक है। तो करेक्ट उत्तर हो जाएगा दो, बी। सत्रह सौ तिरानवे में एक विनियमन द्वारा जिला कलेक्टर को उनकी न्यायिक शक्तियों से वंचित कर दिया गया, केवल संग्राही कर्मक बना दिया गया। इस तरह के विनियमन का कारण क्या था? सत्रह सौ तिरानवे की यहाँ पे बात की जा रही है। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने महसूस किया कि राजस्व संग्रह की जिला कलेक्टर की दक्षता अन्य काम के बोझ के बिना बहुत क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। ये गलत है।
लॉर्ड कॉर्नवालिस को लगा कि न्यायिक शक्ति अनिवार्य रूप से यूरोपीय लोगों के हाथों में होनी चाहिए, जबकि भारतीयों को जिलों में राजस्व संग्रह का काम दिया जा सकता है। तो ये भी गलत है ना, भारतीयों को जिलों में राजस्व संग्रह, ये भी गलत है। लॉर्ड कॉर्नवालिस जिला कलेक्टर में केंद्रीकृत सत्ता के विस्तार से भयभीत थे और ऐसा लगा कि एक व्यक्ति में वर्चस्व अवांछनीय था। बिल्कुल ही यहाँ पे करेक्ट है, करेक्ट उत्तर यहाँ पे हो जाएगा सी, ध्यान रखिएगा सी। आप लोगों को एक कहावत सुना ही होगा कि एक मयान पे दो तलवार यहाँ पे नहीं रह सकता है। जिला कलेक्टर तो था यहाँ पे, लेकिन क्या था, केंद्रीय सत्ता के विस्तार से क्या थे, भयभीत थे और ऐसा लगा कि एक व्यक्ति में वर्चस्व अवांछनीय है। यहाँ पे कभी भी कोई भी ऊपर का शासक होगा इस तरह की गतिविधियों को बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। खुद आप छोटा सा एग्जाम्पल लेके देखिए कि अगर सीएम है, सपोज करिए बिहार का, पूरे बिहार में ठीक है सीएम मेन आदमी है, मुख्य मंत्री के रूप में मौजूद है, लेकिन एक डिस्ट्रिक्ट में पूरा पूरा डीएम ही कंट्रोल करके बैठा हुआ है। लॉ एंड ऑर्डर हो गया या फिर जो भी कह सकते हैं यहाँ पे जुडिशरी हो गया, लेजिस्लेटिव हो गया, हर एक्टिविटी के संभाल रहा है। तो इसका मतलब क्या है यहाँ पे कि यहाँ पे सत्ता का पूरी तरीके से क्या हो रहा है, केंद्रीकरण हो रहा है। तो ये समस्या तो यहाँ पे होगी ही होगी। अब यही चार्टर अधिनियम देखेंगे सत्रह सौ तिरानवे में जो प्रावधान था, इस अधिनियम ने भारत में ब्रिटिश क्षेत्रों पर कंपनी के शासन को जारी रखा था और इसने अगले 20 वर्षों तक भारत में कंपनी के व्यापार एकाधिकार को भी यहाँ पे जारी रखा था। और इसमें अधिनियम ने भी स्थापित किया हुआ था कि राजमुकुट के विषयों पर, अर्थात जो भी राजशाही के विषयों पर संप्रभुता का जो अधिग्रहण है ब्रिटिश सत्ता की ओर से है और उसका अपना अधिकार नहीं है, जिसमें स्पष्ट रूप से कहा गया था कि कंपनी के राजनीतिक कार्य ब्रिटिश सरकार की ओर से यहाँ पे क्या किया जाएगा, तय किया जाएगा। तो आपको ध्यान भी होगा रेगुलेटिंग एक्ट में ही यहाँ पे, रेगुलेटिंग एक्ट में जो था कंपनी का शुरुआती तौर में देखा जाए तो व्यापारिक कार्यों के साथ साथ राजनीतिक कार्यों को भी शामिल किया गया था। आगे चल के सत्रह सौ चौरासी में उसको यहाँ पे डिसेंट्रलाइज कर दिया गया, जिसमें सीओडी के साथ साथ ठीक है बीओडी का भी निर्माण किया गया। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर तो चल रहा था, लेकिन कोर्ट ऑफ डायरेक्टर को कंपनी के कार्यों तक सीमित कर दिया गया। बीओडी को यहाँ पे कंपनी के व्यापारिक, सॉरी, कंपनी के कार्य अर्थात व्यापार पर इसको कॉन्सेंट्रेट कॉन्सेंट्रेट करने के लिए बोला गया। बीओडी को राजनीतिक गतिविधियों से संबंधित चीज़ों को यहाँ पे देखने के लिए बोला गया। तो यहाँ पे देखेंगे तो पूरे तरीके से डिसेंट्रलाइज आपको नज़र आएगा। कंपनी के लाभांश को 10 परसेंट तक बढ़ाने की अनुमति दी गई थी कि अपने लाभांश को 10 परसेंट तक क्या करेंगे, बढ़ाएंगे बढ़ाएंगे। और गवर्नर जनरल को भी अधिकार दिया गया था इसमें। और मद्रास और बॉम्बे के गवर्नर जनरल पर भी देखा जाए, ठीक है, तो धीरे धीरे पकड़ होने लगा था बंगाल के गवर्नर जनरल का, और फाइनली गवर्नर जनरल मद्रास या बॉम्बे में मौजूद था, तो वह मद्रास और बॉम्बे के गवर्नर जनरल पर अधिकार जताता था। तो ऐसे बहुत सारी यहाँ पे एक्टिविटी थी, जो कमियाँ थी, जो यहाँ पे देखा जाए तो दूर करने का प्रयास किया ही किया गया। और यही कारण था ना यहाँ पे कि आगे चल के बंगाल के गवर्नर जनरल को पूरे भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया था। तो करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे सी। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 1936 में हस्ताक्षरित बॉम्बे मैनिफेस्टो ने समाजवादी आदर्शों के प्रचार का खुलकर विरोध किया हुआ था। बिल्कुल करेक्ट है। इसने पूरे भारत के व्यापारिक समुदाय के एक बड़े वर्ग का समर्थन प्राप्त हुआ। दो गलत है यहाँ पे, ठीक है। करेक्ट उत्तर है, आइए जानिए कैसे। तो देखेंगे ना तो 1920 के दशक तक यहाँ देखा जाए तो भारतीय बड़े व्यवसायियों के जो बीच खासकर दो जो समूह उभरे हुए थे, ठीक है। जैसे पहले समूह में देखेंगे तो टाटा ने, जिसका नेतृत्व टाटा ने किया हुआ था, और दूसरे समूह का नेतृत्व यहाँ पे बिरला ने किया हुआ था। तो एक है टाटा, दूसरा है यहाँ पे बिरला। टाटा की हम लोग बात करें तो इसमें बॉम्बे मिल्स ऑनर एसोसिएशन शामिल था, बॉम्बे मिल ऑनर एसोसिएशन शामिल था। और दूसरा जो है यहाँ पे बिरला, ध्यान रखिएगा, दूसरा जो समूह है बिरला, इसमें इंडियन चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स शामिल था, इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स शामिल था। अब टाटा के नेतृत्व वाली जो कंपनी थी यहाँ पे, जो भी देख रहे हैं यहाँ पे, माना जाता है कि ये अंग्रेज़ों के प्रति क्या थी, वफादार थी। यही आपको ध्यान से समझना है। और जबकि बिरला नेतृत्व वाली जो कंपनी थी उस समय तो वामपंथ बहुत अधिक हावी नहीं था, दक्षिण पंथ हावी था। अर्थात उस समय दक्षिण पंथ के रूप में कौन था यहाँ पे, कांग्रेस था यहाँ पे, कांग्रेस था यहाँ पे, ठीक है। तो कांग्रेस पार्टी का समर्थक था। अब यही आपको समझना है ना कि जब कांग्रेस का लखनऊ जब सत्र आएगा 1936 का, तो देखिए जवाहरलाल नेहरू का शुरू मैंने शुरुआती से यहाँ पे देखा जाए तो समाजवाद के तरफ ये झुके हुए थे। और समाजवाद में आपको पता है कि सेंट्रलाइजेशन अधिक होगा, केंद्र जो भी संसाधनों पे अधिक सर से अधिकतर यहाँ पे कंट्रोल करने का यहाँ पे प्रयास करेगी, पूंजीवादी व्यवस्था को थोड़ा कम करने का प्रयास करेगी। अब यहाँ खुद आपको समझना है कि टाटा पूंजीवादी व्यवस्था के रूप में प्रतीक है और बिरला समाजवादी व्यवस्था के रूप में प्रतीक है। तो जवाहरलाल नेहरू ने जो वहाँ पे भाषण दिया हुआ था, जिनमें उन्होंने भारत सरकार 1935 के अधिनियम को खारिज कर दिया, और साथ में उन्होंने भारत में समाजवाद की भी वकालत किया हुआ था, रूस जैसे देशों का भी उदाहरण दिया हुआ था। उन्होंने यह भी दोहराया था कि कांग्रेस संविधान सभा के संबंध में अपने संकल्प ने पूरी तरीके से दृढ़ थी। अब यही है कि टाटा को जवाहरलाल नेहरू के भाषण से उनके पेट में दर्द होने लगा। टाटा विचारधारा के ए डी श्रॉफ ने नेहरू के भाषण की यहाँ पे निंदा भी की गई। इसके बाद मई 1936 में बॉम्बे के लगभग 21 प्रभावशाली और प्रमुख व्यापारियों ने जवाहरलाल नेहरू के खिलाफ बॉम्बे मैनिफेस्टो यहाँ पे जारी किया हुआ था। तो बॉम्बे मैनिफेस्टो जारी किसका किया गया था? बेसिकली देखा जाए तो टाटा सपोर्ट वाले ग्रुप के द्वारा ही यहाँ पे जारी किया गया था, ना कि बिरला वाले। अब बॉम्बे मैनिफेस्टो के हस्ताक्षरकर्ता में शामिल थे कई नाम है, जैसे कि पुरुषोत्तम दास ठाकुर दास, इसके अलावा सर एन सकलतवाला, चिमनालाल, ठीक है, चिमन लाल सरलवाड़ बोलते हैं, फिरोज सेठना, ए डी श्रॉफ, ऐसे बहुत सारे यहाँ पे नाम मौजूद थे। इसीलिए यहाँ पे पहला स्टेटमेंट यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट होगा। और ये भी आपको देखना है ना कि टाटा समूह के अनुसार जवाहरलाल नेहरू द्वारा व्यक्त विचार देश की मौजूदा आर्थिक स्थिति को ध्यान में रखते हुए देखा जाए तो उचित नहीं था उस समय, क्योंकि भारत अभी भी क्या था, गुलाम था, और इससे निजी संपत्ति की संस्थाओं को यहाँ पे खतरा होता, जो देखा जाए तो अधिकतर प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से अंग्रेजों के कंट्रोल में था। तो इसीलिए देखेंगे कि इसने पूरे भारत के व्यापारिक समुदाय के एक बड़े वर्ग का समर्थन प्राप्त हुआ। दूसरा स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, करेक्ट उत्तर होगा केवल और केवल एक। निम्नलिखित में से भक्ति पंथ का प्रस्तावक कौन नहीं था? नागार्जुन, तुकाराम, त्यागराज, श्री वल्लभाचार्य। इसमें तो नागार्जुन देख रहे हैं ना, यहाँ पे बौद्ध मत अनुयायी, ध्यान रखिएगा, बौद्ध मत अनुयायी यहाँ पे नागार्जुन है, जिन्होंने यहाँ पे शून्यता या सुनीता की अवधारणा को प्रतिपादित किया हुआ था और उन्हें एशियाई दर्शन के इतिहास में अब तक के सबसे महान विचारकों में से एक माना जाता है। और उन्हीं के द्वारा यहाँ पे बौद्ध धर्म के महायान संप्रदाय के अंतर्गत माध्यमिका माध्यमिका संप्रदाय की भी यहाँ पे स्थापना की गई थी। कुछ दार्शनिक उन्हें स्वयं भगवान बुद्ध के बाद सबसे महान बौद्ध दार्शनिक रूप में भी यहाँ पे मानते हैं। तो करेक्ट उत्तर ये होगा। भक्ति आंदोलन की बात करें तो भक्ति पंथ या फिर भक्ति आंदोलन एक हिंदू धर्म आंदोलन था, जो एक व्यक्तिगत भावना के प्रति एक भक्त के आपसी गहन भावनात्मक लगाव और प्रेम पर जोर देता है, जो कि दक्षिण भारत से उत्तर भारत की तरफ यहाँ पे फैलते गया। जब फैलते गया तो उसमें कई सारे लोग जुड़ते गए, जैसे कि संत तुकाराम है। तुकाराम सत्रहवीं शताब्दी में एक महान संत कवि थे, जो भारत में लंबे समय तक भक्ति आंदोलन के प्रमुख स्तंभ के रूप में कार्य कर रहे थे। वैसे ही नाम है यहाँ पे त्यागराज, ये भी राम के प्रशंसक थे। इसके अलावा और भी नाम है जैसे कि श्री वल्लभाचार्य, पुष्टि मार्ग के संस्थापक। तो करेक्ट उत्तर हो जाएगा ए। 1931 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन के लिए सरदार पटेल की अध्यक्षता में जिन्होंने मौलिक अधिकार और आर्थिक कार्यक्रम पर संकल्प का मसौदा तैयार किया हुआ था, किसने किया हुआ था? करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे बी, पंडित जवाहरलाल नेहरू। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने मौलिक अधिकारों और आर्थिक कार्यक्रम के संकल्प का मसौदा तैयार किया हुआ था। ध्यान होगा मार्च 1931 में यहाँ पे जो कराची अधिवेशन यहाँ पे की गई थी, जिसकी अध्यक्षता सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा की गई थी। और यह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का एक विशेष अधिवेशन था, स्पेशल सत्र था, जिसमें महात्मा गांधी को लंदन में आयोजित होने वाले द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रतिनिधित्व करने के लिए चुना गया था। इस सत्र में गांधी इरविन संधि या दिल्ली संधि के अनुमोदन पर भी चर्चा की गई थी। और इस सत्र के पहले ही यहाँ पे देखेंगे तो भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव को यहाँ पे फांसी दे दी गई थी। क्योंकि ये घटना है आपको 26 से 31 मार्च के बीच, ध्यान रखिएगा 26 से 31 मार्च के बीच। क्रिप्स मिशन के साथ आधिकारिक कांग्रेस वार्ताकार निम्नलिखित में से कौन थे? आधिकारिक वार्ताकार जो कि नेगोशिएशन कर रहे थे, बात कर रहे थे, दो नाम है पंडित जवाहरलाल नेहरू और यहाँ पे एक और नाम है मौलाना आज़ाद, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। 11 मार्च 1942 को चर्चिल ने घोषणा किया हुआ था, जो कि उस समय वो ब्रिटिश प्रधानमंत्री हुआ करता था। काफ़ी ही देखेंगे ना, मतलब इतना वो सख्त कैरेक्टर है अपने आप में। एक सीरीज मैंने देखा हुआ था, उसका सीरीज नहीं मूवी कहेंगे, जिसमें चर्चिल एक ऐसा सख्त था जो कि ब्रेकफास्ट के साथ, समझ रहे हैं ना, वो अल्कोहल का कंज्यूम करता था। खैर वो सब यहाँ पे मुद्दा नहीं है, लेकिन उसकी भारत के प्रति जो नीति था, रणनीति था, बहुत ही निगेटिव था एक तरीके से देखा जाए तो। चर्चिल ने घोषणा किया हुआ था कि ब्रिटिश सरकार भारत के राजनीतिक गतिरोध को दूर करने के लिए एक योजना तैयार कर चुकी है और उसी योजना को इम्प्लीमेंट करने के लिए यहाँ पे भेजा गया था सर स्टैफोर्ड क्रिप्स को। सर स्टैफोर्ड क्रिप्स को यहाँ पे भेजा गया था। क्रिप्स मिशन के तहत भारत के अन्य प्रांतों के लिए एक अलग संविधान प्रदान किया जाना था और इसका जो छिपा जो देखा जाए लक्ष्य था कि भारत को टुकड़ों में बांट दिया जाए और यह प्रस्ताव भारत के राष्ट्रीय एकता के सिद्धांत के पूरी तरीके से खिलाफ था। तो फाइनली यहाँ पे इसको मना कर दिया गया, निगोशिएशन कंप्लीट नहीं हो पाया था।
अहमद शाह बाद सॉरी अहमद शाह अब्दाली के भारत पर आक्रमण करने और पानीपत की तीसरी लड़ाई लड़ने का तत्कालिक कारण क्या था? तत्कालिक कारण क्या था? वह लाहौर से अपने वायसराय तैमूर शाह के मराठों द्वारा निष्कासन का बदला लेना चाहता था। पहला ही ऑप्शन करेक्ट है, करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे ये। यहाँ पे एक्सप्लेनेशन आप समझने का प्रयास कीजिए। पानीपत का तृतीय लड़ाई आपको तो पता ही होना चाहिए, मूवी भी आ चुकी है इसमें, जो कि अहमद शाह अब्दाली दुरानी शासक और मराठा जो कमांडर था सदाशिव राव भाऊ, सदाशिव राव भाऊ के बीच 14 जनवरी 1761 को पानीपत के मैदान में हुआ था और यह लड़ाई अफगानी शासक अहमद शाह अब्दाली के द्वारा जीत लिया गया था। और यह लड़ाई अभी निर्णय कर दिया गया था, माना, माना जाता है कि इतिहासकारों के द्वारा कि भारत में कौन असली शासक नहीं होगा। ध्यान रखिएगा, जो मराठा दावा ठोक रहे थे ना यहाँ पे, जैसे कि मराठों को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको ध्यान ही होगा कि जैसे ही औरंगजेब की मृत्यु हो जाएगी, औरंगजेब के समय तो पैरेलल शिवाजी चलते रहे, विद्रोह करते रहे, लेकिन औरंगजेब की मृत्यु के बाद अयोग्य उत्तराधिकारियों की वजह से मराठा सॉरी मुगल शक्ति पूरी तरीके से बिखरना शुरू हो गई थी और इसकी बढ़त मिली थी यहाँ पे मराठों को। मराठों ने जल्दी ही दक्कन के कई हिस्सों पर अपना कंट्रोल कर लिया जो पहले मुगलों द्वारा कंट्रोल हो रहा था। इसके अलावा मराठों ने अपना साम्राज्य विस्तार किया, इधर राजपुताना हो गया राजस्थान के क्षेत्रों की तरफ, इधर गुजरात हो गया, मालवा के क्षेत्रों की तरफ हो गया, इन सारे क्षेत्रों पे अपने कंट्रोल में ये लोग करते गया करते गया। और उधर एक तरफ देखा जाए अफगानिस्तान के तरफ इधर तो 1747 के आसपास ही अहमद शाह दुरानी ने लाहौर पर कब्जा करने के लिए अफगानिस्तान में दुरानी साम्राज्य की भी स्थापना की। अब समझिए लाहौर तक आ गया, पाकिस्तान तक आ गया। और वहीं पे लाहौर में देखेंगे तो लाहौर का उसने दुरानी साम्राज्य के अंतर्गत अपने पुत्र तैमूर को, तैमूर लंग ने, ध्यान रखिएगा तैमूर है, तैमूर शाह है, इसी को वहाँ का गवर्नर बना दिया था। और मराठा पेशवा बाजीराव ने जल्दी ही लाहौर पे अपना कंट्रोल कर लिया, कब्जा कर लिया और तैमूर शाह को यहाँ पे बाहर कर दिया। अब इसी की खींच थी किसको? अहमद शाह अब्दाली को। मराठों के इस उदय ने अन्य जो शासक चिंतित हुआ करते थे, उन्होंने दुरानी से मराठा विस्तार को रोकने का माना जाता है इतिहासकारों के द्वारा कि अनुरोध भी किया और परिणाम स्वरूप दुरानी ने अन्य शासकों के समर्थन से मराठों को बुरी तरीके से पराजित भी किया।
पौंडीचेरी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला स्टेटमेंट है, पौंडीचेरी पर कब्जा करने वाली पहली यूरोपीय शक्ति कौन थे? पुर्तगाली थे। देखा जाए तो बिल्कुल ही करेक्ट स्टेटमेंट है। पौंडीचेरी पर कब्जा करने वाली दूसरी यूरोपीय शक्ति फ्रांसीसी थे। अब यही आपको समझना है, दूसरी शक्ति फ्रांसीसी नहीं थे बल्कि डच थे। अंग्रेजों ने पौंडीचेरी पर कभी यहाँ पे कब्जा क्या किया? नहीं किया। अंग्रेजों ने पौंडीचेरी पर कभी कब्जा यहाँ पे नहीं किया। ये भी बिल्कुल करेक्ट है यहाँ पे। सॉरी, कब्जा कह रहा है कि नहीं किया, ध्यान रखिए, जब जबकि कब्जा किया हुआ था, ठीक है, तो दो और तीन गलत हो जाएगा, करेक्ट उत्तर हो जाएगा ये। अब यहाँ भी आप लोग समझने का प्रयास करिए कि सोलहवीं शताब्दी के आसपास पौंडीचेरी क्षेत्र में का कारखाना स्थापित करने वाली पहली यूरोपीय शक्ति पुर्तगाली थी। शुरुआत में वहीं सब आया हुआ था। और दूसरी यूरोपीय शक्ति के रूप में कौन था यहाँ पे? डच था। लेकिन डचों के लिए मामला इतना आसान नहीं था। डच अगर वहाँ पे दूसरी यूरोपीय शक्ति के रूप में अगर अपनी व्यापारिक कंपनी की स्थापना कर रहे हैं, इसका मतलब कि डचों के द्वारा जो ज़रूर ही पुर्तगालियों को यहाँ पे कंट्रोल किया गया होगा, समझौता किया गया होगा, हराया गया होगा, तभी तो ये सब संभव हो पाया होगा ना। खुद आप सोच के देखिए। और आगे चल के देखेंगे तो सोलह सौ चौहत्तर में पौंडीचेरी में फ्रांसीसी कंपनी के द्वारा, फ्रेंच ईस्ट कंपनी के द्वारा एक व्यापारिक केंद्र यहाँ पे स्थापित किया गया और बाद में जाके यह फ्रांसीसियों का प्रमुख व्यापारिक बस्ती भी ये बन गया था। सोलह सौ तिरानवे के आसपास, अब यहीं पे आप समझिए, ठीक है, कि सबसे पहले कौन आया? पुर्तगाली। पुर्तगालियों ने कंट्रोल किया, उसके बाद डचों ने कंट्रोल किया, उसके बाद फ्रांसीसियों ने कंट्रोल किया। अब यही जो दौर है ना यहाँ पे चलते रहेगा। तो पुर्तगालियों से डचों ने लिया, डचों से फ्रांसीसियों ने लिया, अब फिर से फ्रांसीसियों से देखेंगे ना यहाँ पे तो लोग डच लोग ले लेगा। फ्रांसीसियों ने कब लिया था यहाँ पे? अभी मैंने आपको टाइम पीरियड बताया हुआ था सोलह सौ चौहत्तर के आसपास, और सोलह सौ तिरानवे के आसपास पौंडीचेरी को फिर से डचों द्वारा कब्जा कर लिया गया, क्योंकि फ्रांसीसी गवर्नर फ्रेंकोइस मार्टिन ने डच गवर्नर के सामने आत्मसमर्पण यहाँ पे कर दिया था। और पुनः देखेंगे यहाँ पे सोलह सौ निन्यानवे के आसपास तो पुनः इसको फ्रांसीसियों के द्वारा यहाँ पे डचों से प्राप्त कर लिया जाएगा। और आगे चल के सत्रह सौ इकसठ के आसपास अंग्रेजों ने, चूँकि फ्रांसीसी शक्ति जब कमज़ोर हो गई तो फ्रांसीसियों से पौंडीचेरी पर कब्जा कर लिया। लेकिन पेरिस की शांति संधि के बाद से सत्रह सौ तिरसठ में इसे वापस फ्रांसीसियों को यहाँ पे दे दिया गया। तो काफ़ी एक कॉम्प्लेक्स है, लगेगा कि कौन ले रहा है, कब दे रहा है, ठीक है। तो क्रम आपको ज़रूर ध्यान रखिएगा, पहली बार पुर्तगालियों ने कंट्रोल किया, फिर डचों ने, फिर फ्रांसीसियों ने, और चौथी बार किसने किया, अंग्रेजों ने किया था। तो ऐसे करके प्रश्न को देख पा रहे हैं कैसे घुमा फिरा के यहाँ पे पूछा जाता है। तो पौंडीचेरी बार कई बार अंग्रेजों का भी कब्जा था और अंततः फ्रांसीसियों ने ही इस क्षेत्र पर कंट्रोल किया, शासन किया पेरिस शांति सम्मेलन के अनुसार। और भारत की आज़ादी के बाद से देखा जाए तो उन्नीस सौ चौवन के आसपास इसका वास्तविक हस्तांतरण किया गया, भारतीय संघ में यह मिला हुआ था। और अंततः उन्नीस सौ बासठ में, उन्नीस सौ बासठ में यहाँ पे, ठीक है, पौंडीचेरी के कानूनी हस्तांतरण को प्रभावित करने वाली संधि को उन्नीस सौ बासठ में अनुमोदित यहाँ पे किया गया था। और चौदहवां संविधान संशोधन भी किया गया था भारतीय कॉन्स्टिट्यूशन में। प्रारंभिक मध्ययुगीन काल में भारत में बौद्ध धर्म का पतन क्यों शुरू हुआ? बुद्ध उस समय तक विष्णु के अवतारों में से एक माने जाते थे और इस तरह वैष्णववाद का हिस्सा बन गए। कह रहा है कि पतन क्यों शुरू हुआ? बुद्ध उस समय तक विष्णु के अवतारों में से एक माने जाते थे और इस तरह वे वैष्णववाद का हिस्सा बन गए। ऐसे ही नहीं देखिए बोला जाता है, ठीक है, दसवां अवतार भी बोला जाता है बुद्ध को। तो ये सबसे बड़ा कारण इसको आप मान सकते हैं, क्योंकि प्रारंभिक मध्ययुगीन काल में भारत में बौद्ध धर्म का पतन हुआ, उसमें काफ़ी इम्पोर्टेंट रोल प्ले किया। गुप्त साम्राज्य का उदय जब होने लगा, ऐसे आप लोग समझने का प्रयास करिए कि जब देखेंगे वैदिक काल में, वैदिक काल में जब ब्राह्मण धर्म का उदय हुआ तो लगभग मौर्य काल में आते आते ब्राह्मण धर्म को बहुत बड़ा चैलेंजेज मिला किससे? बौद्ध धर्म में। हालांकि ये तो मगध से ही यहाँ पे मिल रहा है, तो बौद्ध धर्म काफ़ी फलीभूत होता रहा, जैन धर्म भी इसके साथ साथ चलता रहा। लेकिन जैसे ही मौर्योत्तर काल का लास्ट पीरियड होगा, गौतमीपुत्र सातकर्णी के समय या फिर गुप्तों का जब उदय होगा, तो पुनः यहाँ पे देखेंगे ना, यहाँ पे ब्राह्मण धर्म में बहुत अधिक रिफॉर्म की यहाँ पे ज़रूरत होगी, अवतारवाद लाया जाएगा, मंदिर की स्थापना की जाएगी, शूद्रों को भी बैकडोर से इसमें एंट्री करने का एक तरीके से वैधता प्रदान की जाएगी। तो बौद्ध धर्म को चैलेंजेज मिलना क्या हो गया था, पूरी तरीके से शुरू हो गया था। तो जब अवतारवाद आ गया तो बहुत सारे जो अवतार हैं, जैसे विष्णु के अवतार हैं, उनमें से ही एक अवतार को बौद्ध धर्म के रूप में भी शामिल कर लिया गया। इसका मतलब कि ब्राह्मण धर्म के अंतर्गत ही यहाँ पे जब बुद्ध को शामिल कर लिया तो इसका मतलब बुद्ध क्या हो गए, ब्राह्मण हो गए, ब्राह्मण धर्म के अंतर्गत साबित हो गए। तो जो भी फॉलोअर्स है अब ये प्रॉपर बौद्ध धर्म को न मान के उनको लगता है कि भाई व्यक्ति तो एक ही है, वो यहाँ आके यहाँ शिफ्ट हो गए। ऐसे ही देखेंगे ना उस समय शिफ्ट यहाँ पे होते रहता था। तो ये कहना बिल्कुल यहाँ पे क्या है, करेक्ट स्टेटमेंट है यहाँ पे, इसमें कोई गलत यहाँ पे नहीं होगा, ठीक है। बुद्ध को दसवां नहीं, ठीक है, आई थिंक नौवां अवतार बना गया, ठीक है, अभी दसवां अवतार शायद नहीं हुआ है, ठीक है। तो बुद्ध को यहाँ पे विष्णु का नौवां अवतार माना गया और इस तरह से वैष्णववाद का हिस्सा बन गया, या कहना कहीं गलत नहीं होगा। मध्य एशिया से पहला सही है, मध्य एशिया से अंतिम गुप्त राजा के समय तक आक्रमणकारी जनजातियों ने हिंदू धर्म अपनाया और बौद्धों को क्या किया, सताया। देखिए पूरे तरीके से कारण इसको नहीं माना जाएगा। मध्य पूर्व के आक्रमणकारी जैसे जो भी अरब लोग आए, फारसी लोग आए, सबने बौद्धों को सताया और नालंदा जैसे बौद्ध संस्थानों को यहाँ पे नष्ट किया। और ना कि यहाँ पे देखेंगे तो हिंदू धर्म अपनाया, बौद्धों को सताया, ऐसा कोई आर्गुमेंट नहीं हो, सही होगा। क्योंकि बौद्ध धर्म का देखिए धार्मिक प्रतिस्पर्धा पहले ऑलरेडी मैंने बताया था कि ब्राह्मण धर्म से था। आगे चल के जब भारत में नया धर्म इस्लाम आ गया तो उससे भी प्रतिस्पर्धा रहा ही रहा। तो आई होप चीज़ों को आप लोग समझ रहे होंगे। गुप्त वंश के राजा बौद्ध धर्म के प्रबल विरोधी थे, ये भी कहना गलत है ना। देखिए गुप्त वंश के जो शासक थे वैष्णव पंथ को मानते थे, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन उसके साथ साथ उन लोगों ने बौद्ध धर्म को भी बड़े मात्रा में संरक्षण दिया, जैसे कि नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना हो गई। आसान बात थोड़े था, कई सारे गांव का रेवेन्यू यहाँ पे दिया गया। तो उनके धार्मिक सहिष्णुता को ये इंडिकेट करता है कि कितने गुप्त वंश के शासक सहिष्णु लोग थे। लेकिन उसके बाद से बौद्ध धर्म को प्रश्रय मिलना यहाँ पे क्या हो गया, बंद हो गया। तो प्रश्रय मिलना बंद हो गया, इसका मतलब कि जो भी जहाँ जहाँ बौद्ध मठ थे, बौद्ध शिक्षा से संबंधित संस्थान थे, उसको प्रश्रय मिलना यहाँ पे शुरू हो गया। तो समस्या थी यहाँ पे। तो गुप्त वंश के राजा बौद्ध धर्म के प्रबल विरोधी थे, ऐसा कोई एविडेंस नहीं है, ठीक है। तो करेक्ट उत्तर हो जाएगा केवल और केवल यहाँ पे एक।